हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं एक बहुत ही बेसिक सा आपको फंडा बताने वाला हूँ जो आप लोगों को पता होना चाहिए। कोई भी नंबर क्या किसी नंबर से डिवाइड होगा। आप सिंपली पूरे नंबर को आपको डिवाइड नहीं करना है, सिंपली कुछ रूल्स मैं बताऊंगा यहाँ पर जिसके थ्रू आप किसी भी नंबर का पता लगा सकते हैं क्या वो किसी और नंबर से डिवाइड होता है या नहीं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी ये क्वेश्चंस आता है और स्कूल लेवल पे भी बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, सभी को हमें पता होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा divisibility रूल्स फॉर टू। तो इसकी बहुत सिंपल सी ट्रिक है। अगर कोई भी नंबर, चाहे वो कितने भी डिजिट का हो, अगर कोई भी नंबर की जो एंड की डिजिट है वो zero two four six eight, अगर कोई भी नंबर इनमें से किसी भी एक डिजिट से अगर एंड हो रहा है तो वो नंबर दो से डिवाइड होगा। For example two six eight nine zero two, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लास्ट डिजिट क्या है, टू। तो ये जो नंबर है ये दो से डिवाइड होगा, पर लास्ट वाली डिजिट हमें देखनी है, बाकी को हमें इग्नोर करना है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ, जो है हमारा तीन के लिए। अब कोई भी नंबर आपको कितने भी डिजिट का दे दिया जाए तो आप पता कैसे लगाएंगे कि वो तीन से डिविजिबल है या नहीं है। बहुत सिंपल सी ट्रिक है। अ, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, five eight two one nine zero two, ये कोई नंबर है, मुझे पता लगाना है क्या ये नंबर तीन से डिवाइड होता है या नहीं होता है। ठीक है सर, हम यहाँ पर करेंगे डिजिट्स का सम। डिजिट्स का सम करके हम देख लेंगे क्या नंबर तीन से डिवाइड हो रहा है या नहीं। अगर डिजिट का सम तीन से डिवाइड होता है तो ये नंबर भी डिवाइड होगा। अगर तीन का इनका सम तीन से डिवाइड नहीं होता है तो ये नंबर भी तीन से डिवाइड नहीं होगा। चलिए करते हैं। Five plus eight thirteen, thirteen plus two fifteen, fifteen plus one sixteen, plus nine twenty five, twenty five plus zero twenty five, twenty five plus two twenty seven. तो जब मैंने डिजिट का सम किया तो जो सम आया है वो आया है ट्वेंटी सेवन, और ट्वेंटी सेवन आपको पता है तीन से डिवाइड हो जाता है। तो जो हमारा नंबर आया, यानी कि ये जो नंबर है ये नंबर तीन से डिवाइड होगा। That's it. चलिए आगे बढ़ते हैं।
चार की तरफ। अब कोई नंबर हमें पता लगाना है कि वो चार से डिवाइड होता है या नहीं होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर कोई भी नंबर है three two eight nine zero eight, तो हमें पता लगाना है क्या है चार से डिवाइड होगा या नहीं। तो सिर्फ यहाँ पर हमें लास्ट की टू डिजिट चेक करनी है, कितने भी डिजिट का नंबर हो सिर्फ लास्ट की टू डिजिट। अगर लास्ट की टू डिजिट आपकी फोर से डिवाइड होती है तो जो नंबर है यकीनन वो भी फोर से डिवाइड होगा। तो यहाँ हम लास्ट की डिजिट देख रहे हैं एट है, ज़ीरो एट, जो कि फोर से डिवाइड हो जाता है, तो ये नंबर भी फोर से डिवाइड होगा। अगर लास्ट की जो टू डिजिट हैं वो फोर से डिवाइड नहीं होती तो नंबर भी हमारा फोर से डिवाइड नहीं होगा। चलिए बढ़ते हैं फाइव की तरफ। बहुत ही सिंपल सा रूल है, अगर कोई भी नंबर ज़ीरो या फाइव से एंड होता है, अगर कोई भी नंबर ज़ीरो या फाइव से एंड होता है तो नंबर फाइव से डिवाइड होगा। फॉर एग्जाम्पल five hundred ninety five thousand ninety five, ठीक है, तो एंड हो रहा है फाइव से तो नंबर डिविजिबल है। फोर ज़ीरो यहाँ पर एंड हो रहा है ज़ीरो से, तो ये पूरा नंबर डिविजिबल है। तो ये हो गए हमारे पाँच तक के नंबर। अब तो चलिए आगे बढ़ते हैं सिक्स की तरफ। सिक्स का कोई अपना रूल नहीं है। सिक्स का जो रूल है वो बेस्ड है टू और थ्री के रूल्स पर। कोई नंबर अगर दो से डिवाइड है और तीन से भी डिवाइड है तो वो नंबर सिक्स से भी डिवाइड होगा। तो बेसिकली यहाँ पर हमें दो के लिए भी रूल लगाना पड़ेगा और तीन के लिए भी लगाना पड़ेगा। चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। Four two three five zero four, ठीक है, ये मैंने एक नंबर लिख दिया एट रैंडम। तो मुझे ये पता लगाना है क्या है सिक्स से डिवाइड है या नहीं। तो सबसे पहले हम लगाते हैं रूल दो का। अब आप देख रहे हैं कि एंड हो रहा है फोर से, ठीक, तो दो से डिवाइड है। अब यहाँ पर तीन का रूल लगाते हैं। तीन का रूल क्या था? डिजिट का sum. Four plus two six plus three nine, nine plus five fourteen plus four eighteen. तो जो सम आया, डिजिट्स का जो सम आया वो एटीन आया, जो कि थ्री से डिवाइड है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो नंबर है ये सिक्स से डिवाइड होगा। इसमें हमने दोनों रूल लगा लिए, ठीक है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ, सेवन, जो कि थोड़ा सा अलग है। सेवन के लिए हमें क्या करना है, कोई भी नंबर है, फॉर एग्जांपल 154, हमें क्या करना है, जो लास्ट अंक है यानी कि जो इकाई या यूनिट डिजिट है, इसका ट्वाइस करके इसमें से माइनस कर दीजिए, इसका ट्वाइस करके इसमें से माइनस कर दीजिए। इसका ट्वाइस एट माइनस किया, कितना आया? सेवन। अब ये माइनस करके जो नंबर आया, अगर ये सात से डिवाइड है तो नंबर भी सेवन से डिवाइड होगा। चलिए चलते हैं हम नेक्स्ट रूल की तरफ, जो कि है एट के लिए। एट के लिए रूल में हमें क्या करना है, last three digit, last three digit देखनी है सिर्फ किसी भी नंबर की, चाहे वो कितने भी डिजिट का हो, हमें सिर्फ लास्ट थ्री डिजिट देखनी है। अगर लास्ट थ्री डिजिट एट से डिवाइड है तो नंबर भी डिवाइड होगा, अगर लास्ट थ्री डिजिट एट से डिवाइड नहीं है तो नंबर डिवाइड नहीं होगा। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं, four eight nine two eight eight, ठीक है। तो यहाँ देखते हैं हम last three digit two eighty eight है, तो हमें टू एटी एट के लिए चेक करना है सिर्फ, क्या वो एट से डिवाइड है या नहीं। तो अगर एट से डिवाइड है तो ये होगा हमारा डिवाइड हो जाएगा एट से पूरा नंबर। अगर ये डिजिट एट से डिवाइड नहीं है तो नंबर हमारा एट से डिवाइड नहीं होगा। तो हमें सिर्फ लास्ट की तीन डिजिट के लिए चेक करना है, बाकी के लिए नहीं करना है। चलिए चलते हैं नाइन की तरफ। नाइन का रूल बिल्कुल सेम है जो हमारा तीन का रूल था, नाइन और थ्री दोनों सेम है। डिफरेंस क्या है, जो हमारा थ्री का रूल था उसमें हम डिजिट का सम करके देखते थे क्या डिजिट का सम तीन से डिवाइड होता है या नहीं होता है। तो यही काम हमें नाइन के लिए करना है। डिजिट का सम अगर नाइन से डिवाइड होगा तो नंबर भी नाइन से डिवाइड होगा। चलो एक example, nine two seven eight one five four, ये मैंने कोई नंबर लिख दिया। अब मुझे चेक करना है क्या ये नाइन से डिवाइड होगा या नहीं होगा। तो मुझे क्या करना है, डिजिट का सम कीजिए, sum nine plus two eleven plus seven eighteen plus eight twenty six plus one twenty seven plus five thirty two plus four thirty six. तो मेरा डिजिट का सम आया है थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स में देख रहा हूँ जो नौ से डिवाइड है, तो अगर डिजिट का सम डिवाइड है तो ये नंबर भी आपका डिवाइड होगा। चलिए नेक्स्ट आया हमारा टेन। टेन तो भाई सबसे इजी है, इसमें तो कुछ हमें करना ही नहीं है। अगर आखिर में ज़ीरो है तो डिवाइड होगा, नहीं है तो भाई नहीं होगा, तो इसके लिए कोई स्पेशल नहीं। बस लास्ट में हमें क्या देखना है, ज़ीरो है लास्ट डिजिट तो है, नहीं है तो नहीं है, that's it. चलो नेक्स्ट रूल इलेवन के लिए। अब इलेवन के लिए देखने के लिए एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। Four eight three two zero one six two, ये एक मैंने नंबर ले लिया है, मुझे चेक करना है क्या ये टू इलेवन से डिवाइड होगा या नहीं। तो मुझे क्या करना है, ऑल्टरनेट डिजिट्स का सम, यानी कि जो इवन प्लेसेस पर है उनका सम करना है, ओड प्लेसेस पर जो है उनका सम करना है। सम करने के बाद जो डिफरेंस आया, अगर वो इलेवन से डिवाइड है तो नंबर भी होगा। देखिए मैं कर, करके दिखाता हूँ। पहले मैंने लिए ओड प्लेस पर जो डिजिट है ये रहे, तो इनका सम किया मैंने four plus three plus zero plus six, इनका सम आया जी सेवन प्लस सिक्स थर्टीन। अब जो बाकी के डिजिट्स बचे हैं उनका सम करना है हमें। बाकी क्या बचा है मेरा, eight two one two, eight plus two plus one plus two, तो इनका मैंने सम किया eight two ten eleven twelve thirteen, तो इनका सम भी मेरा थर्टीन आ गया। अब हमें क्या करना है, जो भी आपका सम आया, थर्टीन भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, आपको डिफरेंस निकालना है, किसी में से भी किसको घटा दीजिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, डिफरेंस निकाल लीजिए। तो इनका डिफरेंस थर्टीन माइनस थर्टीन कितना आया, ज़ीरो। तो ज़ीरो तो भाई हर किसी से डिवाइड है, zero is divisible by every number, तो ये नंबर भी मेरा इलेवन से डिवाइड होगा। अब मान लीजिए कि ये मेरा नंबर सपोज ऐसे ही मैं, ये मेरा नंबर आया ट्वेंटी टू सपोज, तो मैं क्या करूंगा, इन दोनों का निकालूंगा डिफरेंस, ट्वेंटी टू माइनस थर्टीन कितना आया, नाइन। अब मैं देख रहा हूं नाइन इलेवन से डिवाइड नहीं होता, तो ये नंबर भी इलेवन से डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट नंबर की तरफ जो कि है ट्वेल्व।
अब जो ट्वेल्व है, इसके लिए हमें दो रूल लगाने होंगे, अपना कोई रूल नहीं है, फोर थ्री। तो यहाँ पर हमें लगाने होंगे दो रूल। कोई नंबर अगर चार से भी डिवाइड है और तीन से भी डिवाइड है तो वो नंबर ट्वेल्व से डिवाइड होगा। अगर आपको और एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं एक वीडियो और बना दूंगा इसके लिए। नेक्स्ट मेरा नंबर है फोर्टीन। तो फोर्टीन का भी अपना कोई रूल नहीं है, ये वर्क करता है टू और सेवन। It means कोई नंबर दो से भी डिवाइड है और सेवन से भी है, दोनों रूल हमें लगाने होंगे, तो वो नंबर फोर्टीन से डिवाइड होगा। नेक्स्ट जो मेरा रूल है फिफ्टीन के लिए, फिफ्टीन के लिए भी हमें दो रूल्स लगाने पड़ेंगे, थ्री का एंड फाइव का। तो कोई नंबर अगर तीन और पाँच, तीन का रूल मैंने बताया है, पाँच का लगाया, तो उसी एक ही नंबर पर आपको ये दोनों रूल लगाने पड़ेंगे। अगर दोनों से डिवाइड होता है, पाँच से भी तीन से भी, यानी कि दोनों रूल अगर लग रहे हैं तो नंबर हमारा फिफ्टीन से डिवाइड होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है। तब तक के लिए जय हिंद।